हेलो फ्रेंड स्वागता है आप सबका एच्चम शाफ सुने नाम है आज मैं आप सबके लिक ने अटोपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है कि जब भी आप होटर मेर्मिन का कोर्स कर लेते हो तो ऐसे फ्रेश हैर आप अब ब्रॉड में जाके जॉब कर सकते हो यह नहीं तो इ यही में सब आपको बताऊंगे तो आपको में स्टैब बाइन बताती है तो चलिए सबसे पहली बात है कि जब भी आप धॉर्ड मेर्मिन की डिग्री कम्पलिट कर लेते हो और आप यह पिर डिप्लोमा करते हो और फिर आप अप्लाई करते हो बाहर के लिए तो काफी कम और आपको काफी कम अपरचुन्टी मिलती है, माल लेजिए अगर आप कैसे ना कैसे करके बाहर चले भी गए तो आपके जो है ग्रोथ जली से बढ़ती ही नहीं है, अपरचुन्टी नहीं मिलेगी आपको, वो क्यों? क्योंकि आप से ज्यादा, आपके स्किल्स से भी ज्याद महां के जो लोग है, वो ज्यादा स्किल्स बेस्ट पर है, उनके पास काफी एक्सपीरियंस है, उनकी लेंगवेज का, फर्स्ट जो पॉइंट आता है, उनकी लेंगवेज पर आता है, क्योंकि आप इंडियन हो, और आपको महां की लेंगवेज काफी कम समझ में आईगी, और उसके लिए पहले आपको आईल्स भी करनी पड़ेगी, अगर आप ऐसे फ्रेशर जारे हो, बात करते हैं, गल्फ कांटर में आपको आइल्स नहीं करनी पड़ेगी, बड़ जब भी आपको एफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि आप ''ईल्स पर अपको ragles लोगन के इक्सप प्रिच nhiβन मी बिलती, युग सा काफी कम मिलती है। आप ने सोच लिए कि मैं जा रही है, दो आपने वीजा लगवा लिया। और मैंने अपना AIGLS के लिए रच लिए कि अब मैं जा सकते हूं। और मैं ज़ुक सब्सक्तर है, अगर आप deposit आफ चिछ फरेश है ईसको तो समझहाना बढ़ रहे है हर बार काम ही नहीं करना आ这 और जो इतने श्टीक होता है कि यहough कि आप उतने nessa कि आपसr 시청 आपको बोल देek आि को स्पुझ को आपना होता है और अगर आपको नहीं आता सीध्ह आपको निकाल देते हैं इंडिया होगे इंडिया आने के बाद आपका जो पैसा लगा वह तो वापिस नहीं है कि जो आपको काफी डॉलोर में आपका पैसे लगा कि आप यहां से गई हो तो इससे बैटर यही है कि जब भी आपको बाहर अबरोड जाने का प्लैन करते हैं कि मुझे जो है मैंने डिग इसके बाद आप बाहर के लिए अपलाई कर दीजिए तो तो फिर आपको ज्यादा बैनिफीट भी है काफी अपरचुन्टी मिलती है और अगर आप जा रहे तो आपका एक्सपीरियंस होता है आप बोल सकती कि मैंने फाइव स्टार होटल में इंडिया में यहां पर जॉब आपका एक रेश्ट्रेंड है आपका रेश्ट्रेंड है आपको चला रहे हो आपके पास आज़े फ्रेशर आया तो मैं आपसे बोलती हूँ कि मुझे आप जॉब दे दीजिए और मैं आपसे पहले सीखूंगी कि मुझे पहले सिखाए कि करना क्या है क्योंकि यह इंडिया तो आप पर पर कैसे करोगे अगर आपको पाइब अपको पाता चल गए उनकी रिस्पोंसिबिलिटी आपको पाता चल गई अब हांपर ड्यूटी कैसे होती है यह सारा कुछ आपको पता चल गया तो फिर आप असानी से बारे ब्राड में कर सकते हो जैसे मैंने आप होता है आपका रेश्ट्रेंट है मैं आपसे जॉब मांग रही है और मैं आती हूँ और मैं आपसे कहती है कि मुझे आप जॉब दे दीजिए और में जह कुछ नहीं आता है मैंने कहीं काम नहीं किया और मुझे कुछ भी नहीं पता मुझे कैसे सर्व करते है क्या cooking का method है यह सब मुझे नहीं पता तो फिर क्या आप मुझे job देंगे हाँ या ना आप सीधा मना कर दोंगे अगर मैं चाहूंगी मैं मैं बिल्कुल मना कर दोंगी कि नहीं मैं नहीं दे सकती जोग क्योंकि आपके बाद कोई experience ही नहीं है अगर आप experience बेस पे जाते हैं तो आपको job मिलती है तो मेरा मानने यह है कि आपको एक साल इंडिया में जो है job करने चाहिए उसके बाद भार के लिए apply करो गए तो आपके लिए benefit भी और काफी opportunity आपको आगे मिलती रहेगी नहीं तो आपको opportunity नहीं मिलेगी अगर आप महाँ पर लग गए hotel में आपकी किसी के नए टोपिक के साथ जब तक लिए नमस्कार सथे करें और बाइबाइ टेक केर